देखिए, इसके पहले कि हम लोग लेक्चर की शुरुआत करें, एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, दो मिनट आप लोगों का लगना है, थोड़ा सा जान लीजिए। देखिए, UPPSC प्रीलिम्स के टेस्ट सीरीज का डिस्कशन हमारा चल रहा है, जहां पर हम 50 से ज़्यादा टेस्ट सीरीज को आप लोगों को प्रोवाइड करेंगे पीडीएफ फॉर्म में विद आंसर की। इसके अलावा यहाँ पर हम आपको मंथली करंट अफेयर्स क्विज प्रदान करेंगे, जो कि जनवरी 2021 से लेकर के सितंबर 2021 तक का होगा। और साथ ही साथ मंथली एडिटोरियल्स का संग्रह भी आपको प्रदान किया जाएगा, जो कि जनवरी 2021 से लेकर के सितंबर 2021 के मध्य तक का होगा। और साथ ही साथ सभी विषयों के लगभग लगभग 100-100 पेज के आपको नोट्स प्रोवाइड करवाए जाएंगे, जो कि करंट से रिलेटेड होगा। और लगभग लगभग 10 से 11 पेज के नोट्स आपको डेली, मतलब छोटे-छोटे टुकड़ों में करके आपको वह नोट्स प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं। ठीक है, इन सब के लिए जो फीस है वह मात्र तीन सौ रुपये है। और इसके लिए आपको हमारे WhatsApp number nine zero double four double eight three nine two nine पर हाय या हेलो लिख करके मैसेज करना होगा। तो फिलहाल चलिए चलते हैं सीधा लेक्चर की तरफ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल KAIVALYA_Academy पर। देखिए, हमारा ये Ghatna_Chakra के आधुनिक भारत के इतिहास का सीरीज चल रहा है, जहां पर आज हम लोग बात करेंगे कांग्रेस के बनारस, कलकत्ता एवं सूरत अधिवेशन के बारे में। तो चूंकि हमारा डिस्कशन जो है वह प्रश्नोत्तर के ही माध्यम से होता है, चलते हैं सीधा प्रश्नों की तरफ और बात करते हैं आज के लेक्चर के पहले प्रश्न की। यहाँ पूछा जा रहा है कि एक स्टेटमेंट दी हुई है, यह पूछा जा रहा है कि यह स्टेटमेंट किसके बारे में दी हुई है। देखिए, जब भी कभी कोई स्टेटमेंट हो तो आप घबराइए मत, बिल्कुल आराम से स्टेटमेंट को पढ़िए। कोई न कोई ऐसी कड़ी या कोई न कोई ऐसी लाइन आपको ज़रूर मिल जाएगी जो उस स्टेटमेंट की सबसे कमज़ोर और सबसे सुपरिचित कड़ी होगी। वहाँ से आप आसानी से उस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आराम से पढ़ना शुरू कीजिए। 18 वर्ष की आयु में स्नातक, 20 वर्ष की आयु में प्रोफेसर तथा सुधारक के सह संपादक, 25 वर्ष की आयु में सार्वजनिक सभा और प्रांतीय सम्मेलन के मंत्री, 29 वर्ष की आयु में राष्ट्रीय कांग्रेस के मंत्री, 31 वर्ष की आयु में महत्वपूर्ण रॉयल कमीशन के समक्ष अग्रणी प्रवाह, 34 वर्ष की आयु में प्रांतीय विधायक, 36 वर्ष की आयु में इंपीरियल विधायक, 39 वर्ष की आयु में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष, एक देशभक्त जिसे महात्मा गांधी ने स्वयं अपना गुरु माना। बस इतना पकड़ना है कि महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु या गुरु कौन थे। बाकी उम्र का हिसाब छोड़ दीजिए कि एक 20 साल में ये कर लिया, 18 साल में ये कर लिया, ये नहीं कर पाएंगे आप। ऑप्शन है ए पंडित मदन मोहन मालवीय का, बी महादेव गोविंद रानाडे का, सी गोपाल कृष्ण गोखले का, या फिर डी बाल गंगाधर तिलक का। बताइए किसकी जीवनी का वर्णन किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है, या यूँ कह लीजिए तो महात्मा गांधी के जो राजनीतिक गुरु थे वह थे गोपाल कृष्ण गोखले, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अब यहाँ से पूरी स्टेटमेंट जोड़ करके याद कर डालिए कि गोपाल कृष्ण गोखले ने 18 वर्ष की आयु में स्नातक किया था, 20 वर्ष की आयु में ये जो है प्रोफेसर और सुधारक पत्रिका के सह संपादक बने, 25 वर्ष की आयु में सार्वजनिक सभा और प्रांतीय सम्मेलन के मंत्री बने। ठीक है, इसी प्रकार से अन्य चीज़ें। देखिए अठारह सौ चौरासी में बीए पास करने के बाद रानाडे द्वारा स्थापित दक्कन शिक्षा सभा में यह सम्मिलित हो गए थे और उन्होंने 20 वर्ष तक इस सभा की सेवा भिन्न भिन्न रूपों में, अर्थात विद्यालय के मुख्य अध्यापक, फर्ग्यूसन कॉलेज पूना के प्राध्यापक के रूप में और फिर प्रिंसिपल के रूप में की। पहली बार अठारह सौ नवासी में इलाहाबाद कांग्रेस अधिवेशन के मंच से राजनीति में भाग लिया। अठारह सौ सत्तानवे में गोपाल कृष्ण गोखले और दिनशा वाचा को भारतीय व्यय के लिए नियुक्त वेल्बी आयोग के सम्मुख साक्ष्य देने को कहा गया। वेल्बी आयोग के बारे में थोड़ा जान लीजिए। इसका गठन जो है अठारह सौ पंचानवे में किया गया था और इसका गठन इस उद्देश्य से किया गया था ताकि जो सरकार या जो शासन है, जो ब्रिटिश सत्ता है, उसकी जो फिजूल खर्ची हो रही है उसको किस प्रकार से कम किया जा सके। इस वेल्बी आयोग का जो वास्तविक नाम था वह था भारत के व्यय प्रशासन पर रॉयल कमीशन। ठीक है, तो फिलहाल इनको और दिनशा वाचा को इस आयोग के सम्मुख साक्ष्य देने के लिए नियुक्त किया गया था अठारह सौ सत्तानवे में। 1902 में गोपाल कृष्ण गोखले ने बम्बई में संविधान परिषद के लिए और आगे चल करके इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए भी यह चुने गए थे। और अब यह जो है एक सच्चे उदारवादी, समभाव और मृदु न्यायप्रियता में विश्वास रखने वाले व्यक्ति थे और इन्हें ऐसा पूरा विश्वास था कि देश का पुनरुद्धार जो है वह राजनीतिक उत्तेजना के बवंडरों में यानी कि क्रांतिकारी आंदोलनों के माध्यम से नहीं हो सकता है, बल्कि इनका साध्य और साधन दोनों की ही पवित्रता में विश्वास था। और इन्हीं सब कारणों से महात्मा गांधी इनसे प्रभावित होते हैं और इनको अपना राजनैतिक गुरु मानते हैं, या फिर यूँ कह लीजिए तो इनके राजनैतिक शिष्य बन गए थे। इन्हीं की सलाह पर महात्मा गांधी जो है प्रथम एक वर्ष तक पूरे देश में भ्रमण करते रहे बिना किसी राजनैतिक सक्रियता के। ठीक है, गांधी, महात्मा गांधी को गोपाल कृष्ण गोखले ने ही कहा था कि आप एक वर्ष तक पहले देश को देखिए, समझिए, बोलिए मत, मतलब कानों को खुला रखो और मुंह बंद करके देखो। ठीक, तो ऐसे आप भी करिए। कुछ चीज़, कहीं चीज़ अगर किसी नए परिवेश में जा रहे हैं तो पहले वहाँ समझने का प्रयास करिए, न कि अपने विचारों को प्रकट करने का। फिलहाल अगला प्रश्न है कि गोपाल कृष्ण गोखले ने कांग्रेस के लिए अधिवेशन में अध्यक्षता की, ए 1902, बी 1905, सी 1906 या फिर डी 1909।
तो गोपाल कृष्ण गोखले ने कांग्रेस के 1905 के बनारस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। अगला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के था। ऑप्शन है A Surendranath Banerjee, B Firoz Shah Mehta, C Gopal Krishna Gokhale या फिर डी दिनशा वाचा। तो डायरेक्ट आंसर कर सकते हैं ना, Option number C Gopal Krishna Gokhale 1905 के बनारस अधिवेशन के अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस नेता ने 1906 में कलकत्ता कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? A Bal Gangadhar Tilak, B Gopal Krishna Gokhale, C Aurobindo Ghosh या फिर डी दादा भाई नौरोजी। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, कांग्रेस के कलकत्ता 1906 के कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता जो है वह दादा भाई नौरोजी के द्वारा की गई थी। देखिए, उस समय जो है 1906 के कलकत्ता अधिवेशन में विभाजन तक की नौबत आ गई थी। हालांकि दादा भाई नौरोजी ने उस समय विभाजन को तो अपने प्रयत्नों के परिणाम स्वरूप टाल दिया था। देखिए, दादा भाई नौरोजी को लगभग सभी राष्ट्रवादी एक सच्चा देशभक्त मानते थे और राजनीतिक विचारों में दादा भाई पूर्ण राजभक्त थे। इनका मानना था कि भारत में अंग्रेजी राज्य से बहुत लाभ हुआ है और वह इस साहचर्य के सदा बने रहने में भी अभिरुचि रखते थे। मतलब पश्चिम और पूर्व, पूर्व के एकता का हम या फिर पश्चिम और पूर्व के क्या कहते हैं उसको, मित्रता का आप कह लीजिए या साहचर्य एसोसिएशन का कह लीजिए, यह समर्थक थे। ठीक है, और राष्ट्रीय कांग्रेस कलकत्ता के अधिवेशन में पहली बार दादा भाई राज्य, दादा भाई नौरोजी के द्वारा ही स्वराज्य की मांग को रखा गया था या फिर प्रस्तावित किया गया था। ठीक है, दरअसल जो उग्रवादी संगठन था वह जो है किसी और को ही नेता चुनना चाह रहा था, जबकि जो उदारवादी दल था वह किसी और को। अंततोगत्वा जो सहमति बनती है वह बनती है दादा भाई नौरोजी पर। ठीक है, जिनका दोनों पर विश्वास था, जिन पर दोनों को विश्वास था। अगला प्रश्न है कि कांग्रेस ने स्वराज प्रस्ताव वर्ष 1905 में पारित किया। प्रस्ताव का उद्देश्य था ए अपने लिए संविधान बनाने का अधिकार, परंतु ऐसा नहीं हुआ। बी स्वशासन सुनिश्चित करना, सी उत्तरदायी सरकार या डी स्वयं की सरकार। चलिए, इसका देखिए जो सही आंसर है वह कोई भी नहीं है। यह जो है प्रश्न ही गलत था, क्योंकि अभी अभी हमने देखा स्वराज्य का प्रस्ताव जो है वह कब पारित किया गया था, 1906 में। स्वराज्य को प्रस्तुत जरूर किया गया था बनारस अधिवेशन में, लेकिन वह पारित नहीं हो पाया था। देखिए, कांग्रेस के सेल्फ रूल या स्वशासन संबंधी प्रस्ताव पर सर्वप्रथम वर्ष 1905 बनारस अधिवेशन में चर्चा हुई। 1906 में कलकत्ता अधिवेशन में स्वराज का प्रस्ताव पारित कर दिया गया। इस प्रस्ताव के साथ साथ स्वदेशी, बहिष्कार और राष्ट्रीय शिक्षा संबंधी अन्य तीन महत्वपूर्ण प्रस्ताव भी पारित किए गए थे।
अगला प्रश्न है कि स्वराज्य को बतौर राष्ट्रीय मांग के रूप में सर्वप्रथम रखा था ए बाल गंगाधर तिलक ने, बी चितरंजन दास ने, सी दादा भाई नौरोजी ने या फिर डी महात्मा गांधी ने। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है option number C Dadabhai Naoroji. 1906 Calcutta अधिवेशन स्वराज की मांग को रखा गया और पारित किया गया। स्वराज्य के साथ साथ स्वदेशी बहिष्कार और राष्ट्रीय शिक्षा संबंधी प्रस्ताव भी पारित किए गए थे। कांग्रेस के मंच से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में प्रथम बार स्वराज्य शब्द व्यक्त किया गया? ए बनारस अधिवेशन 1905, बी कलकत्ता अधिवेशन 1906, सी सूरत अधिवेशन 1907 या फिर डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। चलिए, जो सही answer option number B Calcutta अधिवेशन 1906। देखिए, कांग्रेस के मंच से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन 1906 में पहली बार स्वराज्य शब्द दादा भाई नौरोजी के द्वारा व्यक्त किया गया। दादा भाई नौरोजी ने स्वराज्य शब्द की व्याख्या करते हुए इसे कलकत्ता अधिवेशन 1906 में ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लक्ष्य बताया था। ठीक है, चलिए, हालांकि इस प्रश्न को जो है वह निरस्त कर दिया गया था क्योंकि हमने देखा कि 1905 में भी जो है स्वराज्य पर चर्चा की गई थी। इस कारण कंफ्यूजन होने के कारण उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने इस उत्तर को निरस्त कर दिया था। अगला प्रश्न है कि स्वराज्य शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? ए बाल गंगाधर तिलक ने, बी लाला लाजपत राय ने, सी सुभाष चंद्र बोस ने या फिर डी महात्मा गांधी ने। चलिए इन चारों को हटा दीजिए, बताइए सबसे पहले स्वराज्य शब्द का भारत में प्रयोग किसने किया था? तो सबसे पहले स्वराज्य शब्द का प्रयोग किया गया था दयानंद सरस्वती जी के द्वारा। फिलहाल उनके बाद इस शब्द का सर्वाधिक प्रयोग किया गया बाल गंगाधर तिलक के द्वारा, या फिर उनके बाद दूसरे नंबर पर इस शब्द का प्रयोग किया गया था बाल गंगाधर तिलक के द्वारा, जिन्होंने कहा था कि स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। उम्मीद है दयानंद सरस्वती के बारे में आपको सारी चीज़ें याद होंगी, हमने पिछले लेक्चरों में इनको अच्छे से डिस्कस किया है। दादा भाई नौरोजी आमतौर पर किस नाम से जाने जाते थे? A Punjab Kesari, B Gujarat Ratna, C Gurudev या फिर D grand old man of India. चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है option number D Dadabhai Naoroji को सामान्यतया वयोवृद्ध पुरुष या वयोवृद्ध नेता जाना जाता था भारत का, या फिर grand old man of India कहा जाता था। देखिए, दादा भाई नौरोजी को लोग श्रद्धा से भारत के वयोवृद्ध नेता के नाम से स्मरण करते हैं। अठारह सौ बानवे में वे पहले भारतीय थे जो कि उदारवादी दल की ओर से फिंसबरी से ब्रिटिश संसद के सदस्य चुने गए थे। किस दल से? उदारवादी दल से।
कहाँ से? तो फिंसबरी से। कहाँ चुने गए थे? तो ब्रिटिश संसद के सदस्य चुने गए थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अठारह सौ छियासी, अठारह सौ तिरानवे और 1906 में दादा भाई नौरोजी जो है वह अध्यक्ष भी रहे थे। सी वाई चिंतामणि ने दादा भाई नौरोजी के विषय में कहा था कि भारत के सार्वजनिक जीवन को अनेक बुद्धिमान और निस्वार्थ नेताओं ने सुशोभित किया है, परंतु हमारे युग में कोई भी दादा भाई नौरोजी जैसा नहीं है। दूसरी ओर गोपाल कृष्ण गोखले दादा भाई नौरोजी के बारे में कहते हैं कि यदि मनुष्य में कहीं देवत्व है तो वह दादा भाई में है। ठीक है, स्टेटमेंट याद रखना जरूरी है, प्रश्न सीधे सीधे आ जाता है। ठीक, भारत में ग्रैंड ओल्ड मैन की संज्ञा किसे दी जाती है? ए दादा भाई नौरोजी को। अब डायरेक्ट आंसर कर लेते हैं, option number A Dada Bhai Naoroji को भारत के वयोवृद्ध नेता या the grand old man of India की संज्ञा दी जाती है। इनमें से किस दी ग्रैंड इनमें से किसे दी ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से जाना जाता है? Option number C Dada Bhai Naoroji को। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन कथन दादा भाई नौरोजी के विषय में सत्य नहीं है? ए उन्होंने poverty and un British rule in India पुस्तक लिखी थी। बी उन्होंने गुजराती के प्रोफेसर के रूप में यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन में कार्य किया था। सी उन्होंने बम्बई में महिला शिक्षा की नींव रखी थी। या डी वे ब्रिटिश पार्लियामेंट के सदस्य के रूप में अनउदारवादी पार्टी के टिकट पर चुने गए थे। चलिए, इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अनउदारवादी नहीं उदारवादी पार्टी के टिकट से ब्रिटिश संसद में चुने गए थे। कहाँ से? तो ब्रिटेन के फिंसबरी क्षेत्र से। ठीक, कब? तो अठारह सौ बानवे में। ठीक है, बाकी अन्य सभी कथन इनके बारे में सही है। इन्होंने poverty and un British rule in India नामक पुस्तक लिखी और ये Gujarat university college of London में गुजराती के प्रोफेसर के रूप में कार्य कर रहे थे और बम्बई में इनके द्वारा महिला शिक्षा के लिए भी कार्य किया गया था। नेक्स्ट, दादा भाई नौरोजी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन असत्य है? ए वह पहले भारतीय थे जो एल्फिंस्टन कॉलेज बम्बई में गणित और भौतिकी के प्रोफेसर नियुक्त हुए। बी अठारह सौ बानवे में उन्हें ब्रिटिश पार्लियामेंट का एक सदस्य निर्वाचित किया गया। सी उन्हें एक गुजराती पत्रिका राष्ट्र गुफ्तार का आरंभ किया था। डी उन्होंने चार बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की।
चलिए, जो सही आंसर है इसका वह है ऑप्शन नंबर डी, चार बार नहीं तीन बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की थी, अठारह सौ छियासी, अठारह सौ तिरानवे और उन्नीस सौ छः में। दूसरे राष्ट्रीय अध्यक्ष चुने गए थे। उसके बाद जब वाद विवाद चल रहा था, जो बनारस अधि-, कलकत्ता अधिवेशन हुआ जहाँ पर स्वराज्य पारित किया गया, स्वराज्य का प्रस्ताव पारित हुआ उन्नीस सौ छः, उसके अध्यक्ष चुने गए। उसके अलावा अठारह सौ तिरानवे में उस समय अध्यक्ष चुने गए जब ये ब्रिटिश संसद थे, ठीक है, ब्रिटिश संसद सदस्य थे ऐसे कह लीजिए। बाकी यह जो है एल्फिस्टन कॉलेज बम्बई में गणित और भौतिकी के प्रोफेसर बने और उसके बाद ये ब्रिटेन चले गए। वहाँ पे यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ लंदन में इन्होंने गुजराती के प्रोफेसर के रूप में कार्य किया था और इनके द्वारा एक गुजराती पत्रिका राष्ट्र गुफ्तार या फिर राष्ट्र गुफ्तार भी शुरू किया गया था, ठीक है। कब? तो अठारह सौ इक्यावन में। अगला प्रश्न है कि ब्रिटिश पार्लियामेंट में चुना जाने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? तो ब्रिटिश पार्लियामेंट में चुने जाने वाले प्रथम व्यक्ति थे दादा भाई नौरोजी। अगला प्रश्न है कि नरम दल और गरम दल के रूप में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन किस अधिवेशन में हुआ? A Bombay, B Surat, C Allahabad या फिर डी लाहौर। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, नरम दल और गरम दल के रूप में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन 1907 के सूरत अधिवेशन में हुआ था। देखिए, उन माहौल तो गर्म था ही 1905 से ही, ठीक है, या यूँ कह लीजिए तो 1902-3 के आसपास से ही जो माहौल था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अंदर का वह गर्म होना शुरू हो चुका था, मतलब विभाजनकारी होना शुरू हो चुका था। लोगों के एक दूसरे से मतभेद धीरे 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 बढ़ते जा रहे थे और इसमें और अच्छे से काम किया स्वदेशी आंदोलन के महत्वपूर्ण प्रस्ताव, स्वराज, स्वदेशी, राष्ट्रीय शिक्षा, इन सब ने, ठीक है, बहिष्कार, इन सब ने इसमें और यानी यूँ कह लीजिए आप एक प्रकार से तो आग में घी का काम किया था। फिलहाल यहाँ देखिए, 1907 में सूरत में आयोजित कांग्रेस के तेईसवें वार्षिक अधिवेशन में उदारवादी और उग्रवादियों का में अध्यक्ष पद को लेकर कांग्रेस का विभाजन हो गया। उग्रपंथी जहां लाला लाजपत राय को अध्यक्ष बनाना चाहते थे, तो उदारवादी जो है वह रास बिहारी घोष को अपना अध्यक्ष बनाना चाहते थे। अंततोगत्वा उदारवादी सफल होते हैं, यानी कि 1907 के सूरत अधिवेशन के अध्यक्ष बनते हैं रास बिहारी घोष। और सम्मेलन में, अब ठीक है, अब चलो अध्यक्ष बन गए, अब अब जब सम्मेलन होता है तब उग्रवादियों ने 1906 में पास करवाए गए चार प्रस्ताव, स्वदेशी, बहिष्कार, राष्ट्रीय शिक्षा और स्वशासन के प्रयोग को लेकर के विवाद और गहरा हो गया। उग्रवादी इसे राष्ट्रीय स्तर पर लागू करना चाहते थे और उदारवादी इसे बंगाल तक सीमित रखना चाहते थे। अंततः खूब जूते चप्पल वहां चले और खुले संघर्ष के बाद कांग्रेस का प्रथम विभाजन हो गया उदारवादी और उग्रवादी दलों में।
भारतीय कांग्रेस कहाँ पर उदारवादियों एवं उग्रवादियों दो भागों में विभाजित हो गई थी? तो सूरत अधिवेशन 1907 में कांग्रेस का विभाजन उदारवादी एवं उग्रवादियों में हो चुका था, जिसकी अध्यक्षता, प्रश्न ही आ गया, छोड़िए। तो बताइए कि 1907 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सूरत के वार्षिक अधिवेशन के अध्यक्ष थे A Dadabhai Naoroji, B Bal Gangadhar Tilak, C Gopal Krishna Gokhale या फिर डी आर बी घोष। तो इसका जो सही आंसर है वह है option number D R B Ghosh या फिर रास बिहारी घोष जो है वह 1907 के सूरत के अध्यक्ष हुए। अगला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वर्ष 1906 में विख्यात कलकत्ता अधिवेशन में चार संकल्प पारित किए गए थे। सूरत में 1907 में हुए कांग्रेस के अगले अधिवेशन में इन चारों संकल्पों को स्वीकार करने अथवा उन्हें अस्वीकृत करने के प्रश्न पर कांग्रेस का विभाजन हो गया। निम्नलिखित में से कौन एक संकल्प इन चारों संकल्पों में नहीं था? ए बंगाल विभाजन को रद्द करना, बी बहिष्कार या बायकॉट, सी राष्ट्रीय शिक्षा या डी स्वदेशी। तो आसान प्रश्न है, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए। हमने बार बार पढ़ा कि जो चार नीतियाँ थीं या चार प्रस्ताव थे, कौन कौन से? तो राष्ट्रीय शिक्षा, बहिष्कार या बायकॉट, स्वदेशी और एक और था बताइए स्वशासन। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पूछा जा रहा है कि 20वीं सदी के प्रारंभिक वर्षों में कांग्रेस में विभाजन की प्रक्रिया शुरू हुई। ए कांग्रेस आंदोलन की रणनीतियों पर, बी कांग्रेस आंदोलन के उद्देश्यों पर, सी कांग्रेस आंदोलन में लोगों की भागीदारी पर या डी उपर्युक्त सभी। चलिए जो सही आंसर है इसका वह है ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी कारणों से जो है कांग्रेस में विभाजन की प्रक्रिया शुरू हो गई थी। दरअसल जो कांग्रेस का उग्रवादी दल था वह कांग्रेस के उदारवादी दल के अनुनय विनय की नीतियों से काफ़ी ज़्यादा असंतुष्ट था और इस कारण जनता में भी धीरे धीरे कांग्रेस की पैठ या कांग्रेस के उदारवादी दलों की पैठ जो है वह कमज़ोर होती जा रही थी, जबकि उग्रवादी दल जो है वह ज़मीनी स्तर पर काम करते हुए विरोध और प्रतिरोध की नीति का प्रयोग करते थे, जो कि जनता में काफ़ी लोकप्रिय होते जा रहे थे धीरे धीरे। ठीक है, चलिए फिलहाल यहाँ पर देखिए, हालांकि दोनों का एक रहना आवश्यक था क्योंकि वो कहते नहीं है कि क्या बना रहता है, उसमें साम्यता बनी रहती, संतुलन की स्थिति बनी रहती। देखिए 20वीं सदी के प्रारंभिक वर्षों में कांग्रेस के विभाजन का एक प्रमुख कारण नरमपंथियों का अपने रणनीतियों, उद्देश्यों और आम जनता को अपने साथ रख पाने में असफल होना था। नरमपंथियों ने आम जनता के बीच में काम नहीं किया। नरमपंथी राजनीतिक घटनाक्रमों के अनुरूप अपनी रणनीति में फेरबदल नहीं कर पाते थे।
वे यह महसूस नहीं कर सके कि उनकी उपलब्धियों ने ही उनकी राजनीति को अव्यवहारिक बना दिया था। नरमपंथी और गरमपंथी के सोच और अनुमान पारस्परिक मतभेद के दृष्टिकोण और राष्ट्रवादी दृष्टिकोण दोनों ही गलत थे। नरमपंथी यह नहीं समझ पाए कि सरकार गरमपंथियों के भय के कारण ही उनसे बातचीत कर रही है, और गरमपंथी यह नहीं समझ पाए कि उनके संघर्ष में नरमपंथी उनके लिए कवच का काम कर सकते थे। ठीक है, और अंततोगत्वा परिणाम 1907 के सूरत अधिवेशन में कांग्रेस का विभाजन हो गया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में सूरत की फूट हुई 1907 में। भारत देखिए, इस विभाजन में गरम दल का जो नेतृत्व किया गया था वह किया गया था बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। कहाँ पर हुआ था? तेईसवां वार्षिक अधिवेशन था, रास बिहारी घोष की अध्यक्षता में संपन्न हुआ था और सूरत में ताप्ती नदी के किनारे जो है खूब चप्पल चले थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभा-, प्रथम विभाजन कब हुआ था? तो 1907 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन हुआ था। सूरत विभाजन का नेतृत्व किया था तो सूरत विभाजन का नेतृत्व किया था तिलक ने। अगला प्रश्न है और इस चैप्टर का अंतिम प्रश्न है कि 1907 में सूरत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विभाजन का मुख्य कारण क्या था? ए, लॉर्ड मिंटो द्वारा भारतीय राजनीति में सांप्रदायिकता का प्रवेश कराना, बी, अंग्रेजी सरकार के साथ नरमपंथियों की वार्ता करने की क्षमता के बारे में चरमपंथियों में विश्वास का अभाव, सी, मुस्लिम लीग की स्थापना, या डी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष निर्वाचित हो सकने में अरविंद घोष की असमर्थता। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, अंग्रेजी सरकार के साथ नरमपंथियों की वार्ता करने की क्षमता के बारे में चरमपंथियों में विश्वास का अभाव। उन्हें ऐसा विश्वास नहीं था कि नरमपंथी जो है वह मना पाएंगे अंग्रेजी सरकार को अपने अनुकूल। देखिए, 1907 में सूरत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विभाजन का जो मुख्य कारण था वह था अंग्रेजी सरकार के साथ नरमपंथियों की वार्ता करने की क्षमता के बारे में चरमपंथियों में विश्वास का अभाव। सूरत अधिवेशन में चरमपंथी लाला लाजपत राय को अध्यक्ष बनाना चाहते थे, जबकि रास बिहारी घोष को अध्यक्ष बनाना चाहते थे उदारवादी लोग। अंततोगत्वा रास बिहारी घोष जो है इस सूरत अधिवेशन के अध्यक्ष चुने गए। ठीक, तो फिलहाल इस चैप्टर में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion. Channel को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा और धन्यवाद।